नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन चैनल पे। दोस्तों, आज की क्लास में 19 नवंबर के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर पर डिस्कस करने वाले हैं, तो प्लीज़ आप पूरा ध्यान से जरूर देखिएगा। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको वीडियो के सारे नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहें। फेसबुक और टेलीग्राम पर दोस्तों आप हमसे जुड़ जाएगा, हम यहाँ पर रोजाना महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन शेयर करते रहते हैं और क्लास से जो नोट्स, पीडीएफ और अन्य तरह के वीडियोस आपको इंस्टा मोजो पर मिल जाएंगे, आप यहाँ पे जाके उसे खरीद सकते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम कल का सवाल देख लेते हैं। कल वीडियो के अंत में मैंने आपसे एक सवाल पूछा था। सवाल था कि हाल ही में किस राज्य को आधिकारिक उपयोग के लिए नया प्रतीक चिन्ह मिल गया है, और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश को आधिकारिक उपयोग के लिए नया प्रतीक चिन्ह मिल गया है और आप सभी ने इसका सही जवाब दिया है। तो दोस्तों इसी तरह पूरा वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखा करिए। वीडियो के अंत में हम आपसे हमेशा एक सवाल पूछते हैं, उसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में इसी तरह देते रहिए। साथ ही दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए। चलिए मैं आपको जल्दी से रिवाइज कर देता हूँ। ये प्रतीक चिन्ह दिखता कैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये किससे प्रेरित है? अमरावती स्कूल ऑफ आर्ट्स से प्रेरित है। राज्य के प्रतीक चिन्ह में धम्म चक्का या the wheel of law जो है वो शामिल है। तो यहाँ पर आपको जो धम्म चक्का दिख जाएगा और इसके बारे में पिछले क्लास में हम ऑलरेडी काफ़ी जानकारी ले चुके हैं, तो अगर आप पिछला क्लास नहीं देखें तो प्लीज़ एक बार जाकर पिछला क्लास जरूर देख लीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। आज का पहला प्रश्न हम देखते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किसे कांगो गणराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो नीना शेरिंग ला, इनको कांगो गणराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। एक अफ्रीकन कंट्री है कांगो, मैप में मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर है कांगो, जिसकी राजधानी है ब्राज़ाविले, राष्ट्रपति यहाँ के डेनिस ससाउ नूनो और यहाँ की जो मुद्रा है वो है मध्य अफ्रीकी शेफे फ्रांक। इन सारी चीज़ों को भी आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, आज का दूसरा प्रश्न हम देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में ब्रिगेडियर कुलदीप सिंह चंदपुरी का निधन हो गया है। आपको ये बताना है कि निम्न में से किस युद्ध से वो संबंधित थे। तो वो थे 1971 के लोंगेवाला युद्ध के हीरो। ठीक है, इसके बारे में आपको काफ़ी जानकारी अभी देने वाला हूँ, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, इसे आप बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। 1971 के युद्ध में लोंगेवाला क्षेत्र में लड़ाई के हीरो सेवानिवृत्त ब्रिगेडियर कुलदीप सिंह चंदपुरी का हाल ही में पंजाब के मोहाली में एक निजी अस्पताल में निधन हो गया है। वे 78 वर्ष के थे। 1971 भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान ये आर्मी प्रमुख थे। उन्होंने राजस्थान लोंगेवाला के प्रसिद्ध युद्ध के दौरान अपने केवल 120 साथियों के साथ पाकिस्तानी पैटन टैंकों का जमकर सामना किया था और इनके कारण इसको महावीर चक्र से भी सम्मानित किया जा चुका था।
और एक फिल्म आई थी बॉर्डर करके, और इसमें सनी देओल ने जो किरदार निभाया था वो इनसे ही प्रेरित था। तो इन सारी चीज़ों को भी आप ध्यान में रख सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, आज का तीसरा प्रश्न हम देखते हैं। आज का तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किसने पहला टाटा स्टील शतरंज भारत ब्लिट्स टूर्नामेंट जीता है? विश्वनाथन आनंद, इन्होंने जीता है पहला टाटा स्टील शतरंज भारत ब्लिट्स टूर्नामेंट ये प्रतियोगिता। और किसको इन्होंने हराया है? तो इन्होंने आनंद ने प्लेऑफ में शीर्ष पर चल रहे हिकारू नाकामुरा को हराकर यह टूर्नामेंट जीता है। तो इमेज में आप देख सकते हैं ये है विश्वनाथन आनंद और ये है हिकारू नाकामुरा। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, आज का चौथा प्रश्न हम देखते हैं। आज का चौथा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने नई जैव प्रौद्योगिकी नीति की घोषणा की है? तो उड़ीसा ने की है, ठीक है, उड़ीसा ने नई जैव प्रौद्योगिकी नीति की घोषणा की है ताकि जो बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड चीज़ें हैं यहाँ पे निवेश आ सके। उड़ीसा सरकार ने भुवनेश्वर में आयोजित मेक इन उड़ीसा कॉन्क्लेव में समापन दिवस पर इस क्षेत्र में निवेश को आकर्षित करने के लिए एक नई जैव प्रौद्योगिकी नीति 2018 की घोषणा की। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको क्या क्या चीज़ें याद रखनी मैं आपको बता देता हूँ। एक तो कौन से राज्य में हुआ और इसका उद्देश्य क्या था, तो उड़ीसा में ये हुआ और इसका उद्देश्य क्या था, निवेश को आकर्षित करना बायोटेक्नोलॉजी के क्षेत्र में। अब आगे बढ़ते हैं, इसी में हम देख लेते हैं कि उड़ीसा के संदर्भ में जो भी महत्वपूर्ण तथ्य है उसके बारे में पहले हम देख लेते हैं। उड़ीसा के अभी मुख्यमंत्री नवीन पटनायक, राजधानी भुवनेश्वर है, चिल्का झील उड़ीसा में है जो कि भारत की सबसे बड़ी तटीय झील है। अब जितने भी झील है मैं आपको एक बार बता देता हूँ, एक साथ पढ़ने से क्या है जो कन्फ्यूजन होता है वो दूर हो जाता है। तो एक साथ हम देख लेते हैं, भारत की सबसे बड़ी तटीय झील आपको पता चल गया चिल्का झील जो कि उड़ीसा में है। मीठे पानी की सबसे बड़ी झील वूलर झील है जो जम्मू एंड कश्मीर में है। खारे पानी का सबसे बड़ा झील है सांभर झील और ये कहाँ पर है, ये है राजस्थान में। और सबसे बड़ी कृत्रिम झील मतलब आर्टिफिशियल झील कहाँ पर है, इंदिरा सागर झील है और ये है मध्य प्रदेश में। इन सारी चीज़ को आप जरूर याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आगे बढ़ते हैं, पांचवा प्रश्न हम देखते हैं। आज का पांचवा प्रश्न है, हाल ही में विज्ञापन मैन के नाम से प्रसिद्ध किस प्रमुख फिल्म निर्माता का निधन हुआ है? तो इनका नाम क्या था, एलिक पदमसी। इनका निधन हो गया और इनको विज्ञापन मैन के नाम से जाना जाता था। ठीक है, इमेज में आप यहाँ पर देख सकते हैं, लोकप्रिय विज्ञापन फिल्म निर्माता और रंग रंगमंच व्यक्तित्व एलिक पदमसी का अभी हाल में मुंबई में निधन हो गया। नब्बे वर्ष के ये थे और इन्होंने रिचर्ड एटनबरो की ऑस्कर विजेता फिल्म गांधी में मोहम्मद अली जिन्ना की भूमिका निभाई थी। आगे बढ़ते हैं, आज का छठा प्रश्न हम देखते हैं। आज का छठा प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रीय जनजाति आदि महोत्सव समारोह कहाँ किया जा रहा है। तो ये कहाँ पे हो रहा है? ये हो रहा है नई दिल्ली में, ठीक है। इसे आपको ध्यान में रखना है, ये नई दिल्ली में हो रहा है। तो इसको भी हम देख लेते हैं। केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री श्री जुएल ओरम ने 16 नवंबर 2018 को जनजातीय कला, संस्कृति, व्यंजन और व्यापार को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय जनजातीय पर्व आदि महोत्सव का उद्घाटन किया। आदि महोत्सव का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। इस महोत्सव में अपने हुनर का प्रदर्शन करने के लिए सामान लेकर देश भर से 600 कलाकार आ रहे हैं। आदिवासी व्यंजनों से अप, आ, से आपको जो है जानकारी देने के लिए कि आदि आदिवासी जो व्यंजन क्या क्या होते हैं, इसके लिए 20 राज्यों से लगभग 80 आदिवासी शेफ यहाँ पर आएंगे। मनोरंजन के लिए 14 नृत्य समूह 200 कलाकारों के साथ ट्राइबल डांस भी पेश करेंगे। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है कि ये कहाँ पर हो रहा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। सातवां प्रश्न है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने किस अफ्रीकी देश से 9 साल बाद प्रतिबंध को हटाया? तो कौन से देश से प्रतिबंध हटाया है? इरिट्रिया से, ठीक है। ये भी अफ्रीकन कंट्री है। और क्यों प्रतिबंध लगाया गया था, कब हटा, कब लगा, ये सारी चीज़ें हम देख लेते हैं। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने 9 साल बाद इरिट्रिया पर लगाए गए प्रतिबंध को हटा लिया है। 2009 में इरिट्रिया पर आतंकवादी समूह अल शबाब को सोमालिया में समर्थन देने के आरोप के बाद हथियार प्रतिबंध, संपत्ति फ्रीज तथा यात्रा प्रति, प्रतिबंध जो है लगाया गया था। हालांकि इरिट्रिया ने इन आरोपों से इनकार किया था। यूनाइटेड किंगडम द्वारा प्रस्ताव तैयार किया गया तथा अमेरिका व सहयोगियों ने इस प्रस्ताव का समर्थन भी दिया था। इरिट्रिया एक अफ्रीकी देश है और इसके पश्चिम में कौन-कौन से देश है, ये सारी चीज़ें लिखी गई हैं। तो आपको बस ये याद रखना है इरिट्रिया कहाँ पर है। इरिट्रिया देखिए यहाँ पर है इरिट्रिया, और ये अफ्रीकन कंट्री है। और आतंकवाद के जो है आ, समर्थन करने के आरोप के कारण इसको जो है बैन लगाया गया था, वो हटा दिया गया है। अब आगे बढ़ते हैं, आज का आठवां प्रश्न देखते हैं। आठवां प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने कृत्रिम सूरज का निर्माण किया है? आर्टिफिशियल सन का निर्माण कौन से देश ने किया है? तो चाइना ने किया है। और ये कहा जा रहा है कि जो सन है उनसे ये छः गुना पावरफुल है, जो ओरिजिनल सूर्य है उससे छः गुना ये पावरफुल है। चीन ने ऐसा कृत्रिम सूरज बनाया है जिसका तापमान असली सूरज से छः गुना ज़्यादा होगा। असली सूरज से छः गुना गर्म या आर्टिफिशियल सूरज चीन के इंस्टीट्यूट ऑफ फिजिकल साइंस के वैज्ञानिकों ने बनाया है। इसे the experimental advance super conducting tokamak का नाम दिया गया है। तो ये आप नाम याद रख सकते हैं। इसमें हीलियम जैसे भारी तत्व बनाने के लिए हाइड्रोजन परमाणुओं का संलयन शामिल किया गया है। चीन की राजधानी है बीजिंग। यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो है शी जिनपिंग। और चीन में कौन सी मुद्रा चलती है? यहाँ पर चलती है युआन। आगे देखते हैं, आज का नौवां प्रश्न देखते हैं। नौवां प्रश्न है, हाल ही में ग्लोबल रेटिंग एजेंसी फिच ने भारत की संप्रभु को क्या रेटिंग दी है? तो इन्होंने दी है ट्रिपल बी माइनस, ठीक है। और ये सबसे निचली रैंकिंग होती है इनके द्वारा दो जो भी रैंकिंग दी जाती है उसमें।
फिच रेटिंग ने भारत की संप्रभु रेटिंग ट्रिपल बी सी, मतलब यहाँ पे देखिए इस तरह से कुछ लिखा होता है B B B slash minus, ठीक है, तो B B B slash minus पर बरकरार रखी है। बी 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 माइनस सबसे कम निवेश जो है रेटिंग होता है। फिच ने वित्त वर्ष 2019 में भारत की वृद्धि तीन प्रतिशत और वित्त वर्ष 2020 में सात दशमलव पाँच प्रतिशत तक पहुंचने का अनुमान लगाया है। फिच रेटिंग्स ने कहा कि इसके द्वारा किए गए एक नए हालिया विश्लेषण में पाया गया कि भारत के सबसे बड़े उभरते बाजारों में सबसे अधिक मध्यम अवधि की विकास क्षमता थी। तो आपको ये याद रखना है कि रेटिंग किस तरह से दी गई है और साथ ही कितना ग्रोथ संभावित है, ये भी आप जानकारी में रख सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, आज का आखिरी प्रश्न हम देखते हैं। आज का दसवां प्रश्न है, हाल ही में किसने विश्व के सबसे बड़े वित्तीय प्रौद्योगिकी महोत्सव फिनटेक को संबोधित किया? तो नरेंद्र मोदी ने इसको संबोधित किया है। इससे भी आप याद रखिए, इंपॉर्टेंट हो सकता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व के सबसे बड़ी वित्तीय प्रौद्योगिकी महोत्सव फिनटेक को संबोधित किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिंगापुर में दुनिया के सबसे बड़े वित्तीय प्रौद्योगिकी त्यौहार फिनटेक को संबोधित किया। तो फिनटेक जो है वो कहाँ पे हुआ ये भी आप याद रखिएगा, सिंगापुर में, ठीक है। सभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि फिनटेक प्रौद्योगिकी के नवाचार और शक्ति की भावना में विश्वास का उत्सव है। श्री मोदी इस घटना को संबोधित करने वाले पहले सरकार प्रमुख हैं। इस उत्सव में लगभग तीस हजार लोग लोगों ने श्री मोदी के मुख्य संबोधन में भाग लिया। सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर सिटी ही है और यहाँ पर कौन सी मुद्रा चलती है? Singapore dollar. कुछ अन्य महत्वपूर्ण समाचार हम देख लेते हैं। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने विशेषण टॉक्सिक को वर्ड ऑफ द ईयर 2018 घोषित किया है, तो ये शब्द आप ध्यान में रखिएगा। इंडिया पोस्ट ने ई कॉमर्स पोर्टल लॉन्च किया है। ये क्यों लॉन्च किया गया है? ताकि डाक विभाग अपनी राजस्व प्राप्तियों में सुधार के लिए ई कॉमर्स सेक्टर पर ध्यान केंद्रित कर सके। अभय ठाकुर को नाइजीरिया के संघीय गणराज्य के लिए भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। हाल ही में पश्चिम बंगाल ने पश्चिम बंगाल के रोसोगोला, जिसको हम नॉर्मली रसगुल्ला बोलते हैं, लेकिन बंगाली भाषा में इसे रोसोगोला कहा जाता है, ठीक है। तो रोसोगुल्ला के रूप में पश्चिम बंगाल के प्रसिद्ध मीठे रोसोगुल्ला के लिए भौगोलिक संकेत या जीआई टैग प्राप्त करने की पहली सालगिरह मनाने के लिए रोसोगुल्ला दिवस मनाया गया। तो इसे आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे और आज का सवाल जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है वो ये है कि हाल ही में कब राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया गया। तो इसके बारे में आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसका जवाब आप ज़रूर दीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।